आइए हम परमेश्वर के वचनों को पढ़ेंगे। प्रेरितों के काम, उसका बीसवां अध्याय हम पूरा पढ़ेंगे। जब हुल्लड़ थम गया तो पौलुस ने चेलों को बुलाकर समझाया और उनसे विदा होकर मकिदुनिया की ओर चल दिया। उस सारे देश में से होकर और चेलों को बहुत उत्साहित कर वह यूनान में आया। जब तीन महीने रहकर वह वहाँ से जहाज पर सीरिया की ओर जाने पर था तो यहूदी उसकी घात में लगे। इसलिए उसने यह निश्चय किया कि मकिदुनिया होकर लौट जाए। बिरीया के पुर्रुस का पुत्र सोपत्रुस और थिस्सलुनीकियों में से अरिस्तर्खुस और सिकुन्दुस और दिरबे का गयुस और तीमुथियुस और आसिया का तुखिकुस और त्रुफिमुस आसिया तक उसके साथ हो लिए। वे आगे जाकर त्रोआस में हमारी बाट जोहते रहे। और हम अखमीरी रोटी के दिनों के बाद फिलिप्पी से जहाज पर चढ़कर पाँच दिन में त्रोआस में उसके पास पहुँचे और सात दिन तक वहीं रहे। सप्ताह के पहले दिन जब हम रोटी तोड़ने के लिए इकट्ठे हुए तो पौलुस ने जो दूसरे दिन चले जाने पर था, उनसे बातें की और आधी रात तक बातें करते रहा। जिस अटारी पर हम इकट्ठे थे, उसमें बहुत दिए जल रहे थे और यूतुखुस नाम का एक जवान खिड़की पर बैठा हुआ गहरी नींद से झुक रहा था। जब पौलुस देर तक बातें करता रहा तो वह नींद के झोंके में तीसरी अटारी पर से गिर पड़ा और मराया, मरा हुआ उठाया गया। परंतु पौलुस उतरकर उससे लिपट गया और गले लगाकर कहा, घबराओ नहीं, क्योंकि उसका प्राण उसी में है। और ऊपर जाकर रोटी तोड़ी और खाकर इतनी देर तक उनसे बातें करता रहा कि पौ फट गई। फिर वह चला गया और वे उस जवान को जीवित ले आए और बहुत शांति पाई। हम पहले ही जहाज पर चढ़कर असुर को इस विचार से आगे बढ़ गए कि वहाँ से हम पौलुस को चढ़ा ले, क्योंकि उसने यह इसलिए ठहराया था कि आप ही पैदल जाने वाला था। जब वह असुर में हमें मिला तो हम उसे चढ़ाकर मितुलेने में आए।
वहाँ से जहाज खोलकर हम दूसरे दिन खियुस के सामने पहुँचे और अगले दिन सामुस में जा लगे। फिर दूसरे दिन मिलेतुस में आए, क्योंकि पौलुस ने इफिसुस के पास से होकर जाने का निश्चय किया था कि कहीं ऐसा न हो कि उसे आसिया में देर लगे, क्योंकि वह जल्दी में था कि यदि हो सके तो वह पेंतेकुस्त के दिन यरूशलेम में रहे। उसने मिलेतुस से इफिसुस में कहला भेजा और कलीसिया के प्राचीनों को बुलाया। जब वे उसके पास आए तो उनसे कहा, तुम जानते हो कि पहले ही दिन से जब मैं आसिया में पहुंचा, मैं हर समय तुम्हारे साथ किस प्रकार रहा, अर्थात बड़ी दीनता से और आंसू बहा बहा कर और उन परीक्षाओं में जो यहूदियों के षड्यंत्र के कारण मुझ पर आ पड़ी, मैं प्रभु की सेवा करता ही रहा। और जो जो बातें तुम्हारे लाभ की थी उनको बताने और लोगों के सामने और घर घर सिखाने से कभी न झिझका, वरन यहूदी और यूनानियों के सामने गवाही देता रहा कि परमेश्वर की और मन फिराना और हमारे प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करना चाहिए। अब देखो, मैं आत्मा के बंधा हुआ यरूशलेम को जाता हूँ और नहीं जानता कि वहाँ मुझ पर क्या क्या बीतेगा। केवल यह कि पवित्र आत्मा हर नगर में गवाही दे देकर मुझसे मुझसे कहता है कि बंधन और क्लेश तेरे आगे तैयार है, परंतु मैं अपने प्राण को कुछ नहीं समझता कि उसे प्रिय जानूं, वरन यह कि मैं अपनी दौड़ को और उस सेवा को पूरी करूं जो मैंने परमेश्वर के अनुग्रह के सुसमाचार पर गवाही देने के लिए प्रभु यीशु से पाई है। अब देखो, मैं जानता हूँ कि तुम सब जिनमें मैं परमेश्वर के राज्य का प्रचार करता फिरा, मेरा मुंह फिर न देखोगे। इसलिए मैं आज के दिन तुमसे गवाही देकर कहता हूँ कि मैं सबके लहू से निर्दोष हूँ, क्योंकि मैं परमेश्वर के सारे अभिप्राय को तुम्हें पूरी रीति से बताने से न झिझका। इसलिए अपनी और पूरे झुंड की चौकसी करो जिसमें पवित्र आत्मा ने तुम्हें अध्यक्ष ठहराया है कि तुम परमेश्वर की कलीसिया की रखवाली करो जिसे उसने अपने लहू से मोल लिया है। मैं जानता हूँ कि मेरे जाने के बाद फाड़ने वाले भेड़िए तुम में आएंगे जो झुंड को न छोड़ेंगे। तुम्हारे ही बीच में से भी ऐसे ऐसे मनुष्य उठेंगे जो चेलों को अपने पीछे खींच लेने के को टेढ़ी मेढ़ी बातें कहेंगे। इसलिए जागते रहो और स्मरण रखो कि मैंने तीन वर्ष तक रात दिन आंसू बहा बहा कर हरेक को चेतावनी देना न छोड़ा। और अब मैं तुम्हें परमेश्वर को और उसके अनुग्रह के वचन को सौंप देता हूँ।
जो तुम्हारी उन्नति कर सकता है और सब पवित्र किए गए लोगों में साझी करके मिरास दे सकता है। मैंने किसी के चांदी, सोने या कपड़े का लालच नहीं किया। तुम आप ही जानते हो कि इन्हीं हाथों ने मेरी और मेरे साथियों की आवश्यकताएँ पूरी की। मैंने तुम्हें सब कुछ करके दिखाया कि इस रीति से परिश्रम करते हुए निर्बलों को संभालना और प्रभु यीशु के वचन स्मरण रखना अवश्य है, जो उसने आप ही कहा है, लेने से देना धन्य है। यह कहकर उसने घुटने टेके और उन सब के साथ प्रार्थना की। तब वे सब बहुत रोए और पौलुस के गले लिपट कर उसे चूमने लगे। वे विशेष कर इस बात से शोकित थे जो उसने कही थी कि तुम मेरा मुँह फिर न देखोगे। तब उन्होंने उसे जहाज तक पहुंचाया। तो आइए हम इस वचनों पर मनन करेंगे। हम लोग सुनते आ रहे हैं पिछले समय में, पिछले उन्नीसवां अध्याय को आपने देखा कि उसके अंदर कैसे पौलुस के साथ क्या क्या हुआ, सतावनी हुआ और कई एफएससी नगर में कैसे हुल्लड़ मचा, तो कैसे विरोधी लोग हमारा विरोध करते हैं जो प्रभु को नहीं चाहते, प्रभु की बातों को नहीं चाहते हैं, दुनिया की बातों को चाहते हैं, ऐसे लोग हमारे विरोध में काम करते, सारी चीज़ें हम देखा। अभी बीसवें अध्याय में थोड़ी शांति का कोई समय आ रहा है जिसमें पौलुस को यात्रा करने पड़ रहा है। तो यहाँ पर पौलुस की ज़िंदगी के ऊपर हम देख रहे हैं, तो आइए और हम जानते हैं। तो एक से लेकर वचन छः तक हम देख रहे हैं तो पौलुस की टीम के विषय में यहाँ पर एक वर्णन है, ठीक है। तो आप देखोगे तो अलग-अलग तरह के लोग चौथे वचन में आप देखोगे तो उनके साथ रहते थे, ठीक है। कोई भी प्रभु का सेवक है, दास है, अगर आप भी कोई सेवक हो तो आपको एक टीम में रहना है, या फिर आप जैसे एक विश्वासी हो या फिर साथ में मददगार हो तो आपको साथ में रहकर जाना है। यहाँ पर लिखा है हम गए, हम आए, हम अखमीरी रोटी के दिनों के बाद फिलिप्पी के जहाज पर चढ़कर पाँच दिन में त्रोआस में से पास पहुँचे और सात दिन तक वहीं रहे, छठवां वचन में लिखा है। तो ये आप देखिए कि लोग कैसे प्रभु के उस जमाने में सब एकता में रहते थे, साथ में चलते थे, साथ में रहते थे, साथ में खाते थे, साथ में ही सब कुछ करते, सिर्फ संडे को नहीं, ठीक है। तो हम, हम अगर भाई लोग हैं तो हमें, हम प्रभु में एक किए गए हैं तो हमें हम एक दूसरे के साथ व्यवहार रखना है, एक दूसरे को मदद करना है। यहाँ पर लिखा है कि पौलुस को वो लोग हेल्प कर रहे थे, जहाज पर चढ़ाते थे, बराबर, उसको मदद करते थे, उसको सेवकाई में हेल्प करते थे। आजकल हम सिर्फ सेवकों को खाना खिलाकर चुप हो जाते, उनको सब तरह की हेल्प हमें करना ज़रूरी है। हम कलीसिया से हमारे भाइयों को जो इतना प्रभु के राज्य के लिए कष्ट उठाते उठाते हैं, उसके सारी बातों को हमें हेल्प करना है, जैसे उस ज़माने में था।
क्योंकि उनके अंदर एक चीज़ कॉमन थी, परमेश्वर का प्यार। जो वो एक दूसरे को जैसे एक माँ के बेटे हैं वैसे वो लोग अपने साथ रहते थे, जैसे हम हमारे सगे भाई को कैसे रखते हैं वैसे। तो आगे उनकी एकता दिखने के लिए वो लोग ज़्यादातर हम देखते हैं तो प्रभु भोज लेते हैं, क्योंकि हम मसीह की एक देह में हैं, तो वो लोग प्रभु भोज की बातों को भी ध्यान देते थे, वो भी यहाँ पर लिखा हुआ है। और सात वचन से आगे अगर हम पढ़ेंगे तो एक छोटा सा प्रसंग हो रहा है जिसमें एक चमत्कार भी पौलुस के द्वारा प्रभु कर रहे हैं। उसमें एक तो पहले पौलुस वहाँ पर से जाने वाला था, वो इस जगह पर जहाँ पर वो पहुँचे थे, बराबर। तो वहाँ पर आप देखेंगे तो वो उस जगह से पौलुस को जाने का एक समय आ चुका था, बराबर। त्रोआस नाम का जो शहर है वहाँ से, तो इसलिए जाने पर था, सातवां वचन में लिखा है। तो वहाँ पर आधी रात तक वो प्रचार कर रहा था। तो सीधी सी बात है कि हम कहीं जाते हैं फिर बाद में उनको मिल नहीं पाएंगे तो हम क्या करते हैं, उनसे ज़्यादा बात करते हो, जाहिर सी बात है। तो वो कर रहा था क्योंकि उसको बोझ था कि वहाँ पर जो कलीसिया है वो कहीं गिर ना जाए, पीछे ना हट जाए, क्योंकि उस ज़माने में सतावनी भी इतनी हो रही थी, ठीक है। तो वो अपने बारे में समझा रहा होगा, भाई देखो मैं आपके साथ कैसे काम कर रहा हूँ, कैसे मैं आपको समझा रहा हूँ, सारी बातों को प्लीज़ ध्यान दीजिए। जैसे आज आजकल हम सेवक लोग आप लोगों को सभी तरह से, जैसे यूट्यूब से भी हम ट्राई कर रहे हैं कि आपका विश्वास बरकरार रहे, ठीक है। तो आज मैं देखिए तो मैं भी अपना सारा काम निपटा कर कैसे भी ये हम आ, ये रिकॉर्डिंग भी कर रहे हैं आपको, ताकि आपको हम वो मसीह में आगे बढ़ता हुआ अच्छे से देख पाए। मगर होता क्या है कि कई जवान लोगों को ये चीज़ें बोरिंग सी लगती है, तो उसमें आप देख रहे हैं तो यू यूतुखुस करके एक जवान है, ठीक है, वो बेचारा क्या कर रहा है, वहाँ पर तो बैठा हुआ है और गिर जाता है, ठीक है। तो हालांकि वहाँ पर क्या हो रहा है, हाहाकार मच गया होगा, इतने सारे लोग हैं उसके बीच में गिर गया, लिखा मरा हुआ उठाया, तो बहुत उसकी मम्मी पापा वगैरह सब लोग रो रहे होंगे, बराबर। अगर पौलुस ने क्या देखा, उसको पौलुस उतर कर उसके लिपट गया और उसके गले लगा कर कहा, घबराओ नहीं क्योंकि उसका प्राण उसी में है। मतलब यहाँ पर पौलुस जो प्रभु की दया से भरपूर था, प्रभु के सामर्थ्य से भरपूर था, वो जाकर उसको उठाता है। वो प्रभु से प्रार्थना कर रहा होगा, प्रभु ऐसा ना हो जैसे एलिया के समय में हुआ था। एलिया जिस घर में था उस घर में वो बच्चा मर जाता है, फिर एलिया भी उसको लपेट कर प्रार्थना करता है, वैसे पौलुस भी किया होगा और प्रभु फिर से उसका जान वापस दे दिया, इसलिए कह रहे हैं उसका प्राण उसी में है, ठीक है। तो वहाँ पर फिर से देखे तो लोग नॉर्मल हो जा रहे हैं, बराबर। तो ये एक बहुत सीखने वाली बात है कि वहाँ इतना बड़ा हादसा हो रहा है तो भी लोग प्रभु के ऊपर ध्यान है उनका, इसीलिए कोई रो रोना या फिर धोना या क्या बोलते हैं जो, ठीक है, थोड़ा बहुत तो उनको दुख लगा होगा, रोए भी हो गए, बच्चा चला गया ऐसा करके। मगर वो होने के बाद जो चमत्कार हुआ उसके बारे में लिखा है, वो शांति पाई उनको, बराबर, जवान को जीवित ले आए और बहुत शांति पाई। तो वो लोग, लिखा है ग्यारहवां वचन, ऊपर जाकर रोटी तोड़ी और खाकर इतनी देर तक उनसे बातें की करता रहा कि पौ फट गई। तो भी ये लोग पौलुस का सुन रहे हैं, ठीक है। तो देखिए उस जमाने में कितनी प्यास थी वचनों के लिए। तो हमें इससे यही सीखना है कि वो लोग रात रात पूरी सुनते थे वचन। इस जमाने में अगर थोड़ा वचनों के बारे में या कुछ भी नाइट प्रेयर के बारे में हमें बोल, बोलने से डर लगता है। क्यों? क्योंकि लोगों का इंटरेस्ट नहीं रहा है। लोगों को प्रभु की ओर वो वचनों को के बारे में जो प्यास है वो बहुत कम दिख रही है। इन दिनों में अगर थोड़ा भी हम प्रीचिंग ज़्यादा कर हो जाता है, पाँच मिनट आगे बढ़ जाता है, तो हमें डर लगता है अरे यार लोग सुनेंगे कि नहीं। यूट्यूब में थोड़ा भी पाँच मिनट देखेंगे, ऊपर बीस मिनट से पाँच मिनट ज़्यादा है तो रहने दो, नहीं सुनना है, बीस मिनट ही मैं सुनूँगा। ऐसे हम अपने आप को बहुत ही लिमिट बना के रखे। उस ज़माने के लोग अपने आप को लिमिट नहीं रखते थे, उस ज़माने के लोग अनलिमिटेड रहते थे आत्मिक बातों के लिए। तो ये सात से लेकर बारह में हम उस चीज़ से सीख सकते हैं। फिर बाद में पौलुस मिलेतुस तक जाता है, तेरह से लेकर अगर आप सोलह सोलह में पढ़ोगे, उसमें भी हमें कोई चीज़ सीखने में मिल रहा है कि वहाँ पर क्या हो रहा है। पौलुस की टीम यहाँ पर भी काम कर रही है और पौलुस एक चीज़ उसके मन में ठान के रख रहा है कि मुझे पेंतिकुस के दिन तक यरूशलेम में जाना है। उसका एक टारगेट था। तो वो वहाँ जो भी कर रहा था उसको वहाँ पहुँचने तक उनकी जो है पूरी जो टीम है वो बहुत हेल्प कर रही थी, मदद कर रही थी, ठीक है। तो तब उसके लिए वो प्लान को सक्सेस होने में मदद हो पाया। क्योंकि देखिए प्रभु का सेवक कोई भी है वो अगर सच्चे मन से प्रभु की इच्छा पूरी करना चाहता है तो आप ही अगर कोई सेवक हो तो ध्यान रखिए, आपको प्रभु ने जी यदि प्लान दिया है, आप प्रभु से बात कर रहे हो, प्रभु ने आपसे बोला है, तो हमेशा याद रखिए सभी तरह के सपोर्ट आपके साइड से रहेंगे। आपको प्रभु सपोर्ट देंगे, लोग देंगे। तो आपको ये विश्वास से आगे बढ़ना है कि अगर मैं आगे बढ़ रहा हूँ तो प्रभु अपने तरीके से सब चीज़ें तैयार करके रखेगा ही। तो वहाँ पर उसने निश्चय किया, किया लिखा है, तो उसको हिम्मत मिला क्योंकि लोग भी उसको हेल्प कर रहे हैं वहाँ जाने के लिए, बराबर। तो उसकी यात्रा के विषय में हम यहाँ तेरह से सोलह में देख रहे हैं, मिलेतुस तक जाने वाला, बराबर। फिर बाद में उसने मिलेतुस से एफिसुस में कहला भेजा। सत्रहवां वचन में हम पढ़ रहे हैं तो सत्रह से लेकर हम आगे को आखिर तक हम पढ़ेंगे तो उसके अंदर एक बहुत ही इमोशनल, मतलब भावनात्मक बातें वहाँ पर लिखी हुई है। और ख़ास सिर्फ भावनात्मक ही नहीं, वो बहुत बहुत ही इन दिनों में महत्वपूर्ण बातें आज भी काम में आ रही है।
ऐसी बातें पौलुस ने वो छोटे से आ, उनके सलाह में भाषण नहीं बोल सकते मगर एक सलाह है लोगों को आ, क्या बोलते हैं एग्जोर्टेशन जिसको बोलते हैं कि लोगों को उत्साहित करना बराबर। तो देखिए कि कलीसिया में जो हमारे मेन अगुए हैं उनको प्रेरित लोगों से क्या करना होता है जो प्रभु ने उनके ऊपर रखे उनसे ट्रेनिंग लेना होता है क्योंकि प्रेरितों के अंदर जो बोझ होता है वो प्रभु उनके अंदर डालता है। तो पौलुस एक प्रेरित है और यहाँ पर सत्रह से आगे आखिर तक वो क्या कर रहा है, जो कलीसिया के प्राचीन थे, जो एफेसिस शहर के अलग अलग कलीसियाओं के, जिसको हम पास्टर्स बोलते हैं आज लोग, आज हम पासबान बोलते हैं, पास्टर बोलते हैं, उनको बुलवाया। और अब देखिए आप अगर पास्टर है तो आपके ऊपर कोई एक ऐसा पास्टर है जो सीनियर है आपसे, जो आपको हेल्प कर रहा है, आपको मदद कर रहा है, भले आप कोई भी उम्र के जवान हो या फिर कोई भी उम्र के हो, तो आपके लिए एक सेफ्टी है। जहाँ पर पौलुस भी उनको आखिर में बुलाकर, क्योंकि उसको पता नहीं कब वहाँ लौटेगा, उसने यहाँ पर ये भी बोल रहा है कि मैं आप मेरा मुंह कभी नहीं देखेंगे, देख पाओगे, ऐसा करके वो कह रहा था, क्योंकि उसको पता नहीं था आगे आने वाला ही नहीं है। उसको पक्का भी पता चल गया होगा कि प्रभु फिर से यहाँ नहीं भेजेगा, क्योंकि उधर ही उनका काम होने वाला है, प्रभु उनको उधर कुछ काम देने वाले। तो ऐसे कह रहा है कि वो अपने बारे में सारी चीज़ों को कह रहा है। देखिए एक बात समझ लीजिए, अगर आप प्रभु के सेवक हो या आप प्रभु के राज्य में कुछ ना कुछ कर रहे हैं तो आपकी जीवन बोलना चाहिए आपके शब्दों से ज़्यादा। इसलिए बहुत बहुत कम शब्द में समझा रहा है, मगर उसको क्यों कम शब्द लगे? क्योंकि वो अपने जीवन को सामने रख रहा है। बोलता है मैंने बड़ी दीनता से और आंसू बहा बहा कर और उन परीक्षाओं में जो यहूदियों के षड्यंत्र के मुझ पर पड़ी, मैंने प्रभु की सेवा करता ही रहा। उस परिस्थितियों के बीच में भी वो हटा नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, आप जो सुन रहे हो, थोड़ा बहुत आप प्रार्थना का सेवा कर रहे हो कोई या सुसमाचार का सेवा करने वाले, आजकल मैं कई एक पास्टर से भी बात हुआ, बहुत निराश हो गए आजकल लोग, क्योंकि सुसमाचार का सेवा कर रहे थे उसमें से कुछ आजीविका भी चल रही थी और साथ साथ में सुसमाचार का उससे आजीविका से भी और बढ़कर क्या है कि वो आत्माएं नहीं मिल रही है, बराबर, तो और दुख रहता है, तो कई लोग निराश होकर बैठे हुए। तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ इन दिनों में कि देखिए पौलुस को बहुत कोई भी हालत में था वो सेवकाई चालू रखता था। कुछ भी हो आप एटलीस्ट प्रार्थना शुरू रखिए, आगे बढ़ते रहिए। हम आपको उत्साहित करना चाहते हैं। पौलुस यहाँ पर यही चीज़ें कह रहा है, जो जो बातें मैंने तुम्हारे लाभ की थी वो बातें मैंने तुम्हें घर घर सिखाने से कभी न झिझका। उस समय में घर घर वो जाता था। हम लोग सोचते कलीसिया में अभी कोई नहीं आ रहा है, तो एटलीस्ट आपको जहाँ पर भी एक, एक या दो ऐसे करके मिल रहे हैं, कैसे भी करके हमें सेवकाई शुरू रखना है। प्रभु का काम के लिए हमें कभी भी निराश नहीं होना, हियाव नहीं छोड़ना है। तो बाद में वो दुख के साथ कह रहा है मुझे इधर जाना तो है, और वो अपने बारे में वो भी बोल रहा है कि मैं कभी भी अपने प्राण को प्रिय नहीं जाना है, बराबर। मैं अनुग्रह के सुसमाचार पर गवाही देते रहा, अपना सारा हृदय उनके सामने खोल रहा है कि मैंने सबको बताया है, सबके लहू के से मैं निर्दोष हूँ, छब्बीस में लिखा है। उसका मतलब वो उन सबको सुसमाचार और सभी लोगों को जो जो सिखाना था वो सिखाया, कोई भी चीज़ अपने पास रख नहीं छोड़ा। तो हमें जो हमारे पास है, हमें आने वाली पीढ़ी को और जो भी हमारा सुन रहे हैं उनको सौ प्रतिशत देना है, जो प्रभु हमको दिख दिया है वो पौलुस से हम सीख सकते हैं। और बाद में अट्ठाईस में कह रहे हैं, मैंने तुम, तुमको जो, जो किया है बातें, जो पवित्र आत्मा ने तुम्हें खास करके जो अध्यक्ष ठहराया है, पा-, पास्टर बनाया है, बराबर। तो देखिए, कोई भी प्रभु का अगर सच्चा सेवक है, मतलब जो आत्मा से चलने वाला सेवक है, वो क्या करेगा, हमेशा आत्मा से, पवित्र आत्मा से पूछ के ही नियुक्त करेगा। तो वही वहाँ पर अध्यक्ष लोगों को नियुक्त किया था, मगर पवित्र आत्मा की ओर से किया था। इसलिए वो बोल रहे हैं पवित्र आत्मा ने तुम्हें पास्टर्स के रूप में वहाँ पर रखा है कलीसिया के ऊपर, उसको रखवाली करो। तो जितने भी पास्टर्स भाई लोग ये बातों को सुन रहे हैं, हम आपसे नम्र निवेदन कर रहे हैं कि कलीसिया के वो लोगों को हमारी जिम्मेदारी हमें एक दी गई है, छोटी सी जिम्मेदारी है, बड़ी जिम्मेदारी देना अभी प्रभु बाकी है, तो इसमें हमें विश्वास योग्य रहना है। मैं जानता हूँ कि मैंने मेरे जाने के बाद फाड़ खाने वाले भेड़िए आएँगे। देखिए, ये भी हमारे इन दिनों में भी हो रहा है यूट्यूब के ज़रिए, और कैसे भी कलीसियाओं में लोग गलत बातों को डालना चाल रहे, टेढ़ी मेढ़ी बातें कह रहे हैं, लिखा है थर्टी में, बराबर। तो इसलिए बोल रहे जागते रहो, ये लीडर्स को कह रहे हैं जागते रहो। अगर हमारे लीडर्स मतलब पास्टर्स वगैरह आप लोग अगर जागते रह गए तो आपके ही टीचिंग का असर कलीसिया में पड़ रहा है। इसीलिए आप ऐसे लोगों के झांसे में आने से दूर रहना और दूसरों को भी दूर रखना है, ताकि कलीसिया सही तरीके में आगे बढ़ता जाए। ठीक है। फिर बाद में वो परमेश्वर के अनुग्रह के वचन से लोगों को सौंप देता। अनुग्रह का वचन मतलब जो भी प्रभु आगे उनके जीवन के द्वारा करवाना चाहेगा, आ, उनके अंदर जो भी करवाना चाह रहा है, उसमें प्रभु जो सामर्थ दे रहा है, जो उनको आगे बढ़ने के लिए, वो प्रभु का अनुग्रह है, उसके द्वारा वो आगे काम कर रहा है। इसलिए बाद में वो अपने बारे में गवाही भी दे रहा है, मैंने आपके किसी का कुछ भी लालच नहीं रखा है। थर्टी थ्री में उसके बाद वो अपने बारे में और भी सिखा रहा है कि भाई मेरे साथी हो, जो उनकी टीम थी उसका भी, वो लोग वहाँ सेवकाई के लिए एक मिशन के ऊपर थे कि वहाँ पर प्रभु का काम हो, उस कलीसिया स्थापन हो। तो वो करने के बाद वो लोग बोलते हैं कि हमने आपको कुछ बोझ नहीं दिया है, इसलिए आप भी ऐसे ही रहो। और बाद में वो प्रार्थना करता है और लोग बहुत दुखी हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो उसको फिर से नहीं देखने वाले। तो देखिए वहाँ पर एक प्रेम भी दिख रहा है लोगों के बीच में। एक जो था, आजकल देखते हैं तो हम लोग कई बार हमारे पास कई लोग आते हैं, प्रभु के दास भी आते हैं, तो हम लोग खुशी-खुशी उनको जाने देते, ऐसे लगता है ठीक है चलो कोई एक त्यौहार था ख़त्म हो गया। मगर देखिए एक हमारा बहुत ही भावनात्मक हमारा संबंध है एक दूसरे के साथ। हम प्रभु की कलीसिया में जुड़े हुए हैं, प्रभु के सेवक हैं और प्रभु के भाई लोग हैं, विश्वासी लोग, सभी लोग प्रभु की नज़रों में एक है, एक हम बच्चे हैं उनके। तो हमारे अंदर ये सारी चीज़ें होनी चाहिए, जो एक तरह का हमारा एक साथ का एक संबंध बहुत बहुत ज़रूरी है। हमारी टीम भी साथ में होनी चाहिए, हमारे साथ में जो भी लोग हमारे रह रहे वो सब हमारे साथ एक तालमेल में होना चाहिए। इसलिए हम प्रार्थना करेंगे इन दिनों में कि हमारे कलीसियाओं में यही चीज़ें जो इनके अंदर थी दिखे, एक दूसरे को मदद करना, एक दूसरे के बातों को समझना, सीखना, एक दूसरे के बातों को, आत्मिक बातों को एक दूसरे को बताना, समझाना और एक दूसरे से सीखना, ये बहुत इन दिनों में ज़रूरी है। तो आइए हम दूसरा एक वचन पढ़ने जाएंगे, भजन संहिता उसका अठहत्तर और उसमें चालीस से लेकर हम पचपन तक पढ़ेंगे। जिन्होंने कितनी ही बार जंगल में उससे बलवा किया और निर्जल देश में उसको उदास किया। वे बार बार परमेश्वर की परीक्षा करते थे और इज़राइल के पवित्र को खेदित करते थे। उन्होंने न तो उसका भुजबल स्मरण किया, न वह दिन जब उसने उनको द्रोही के वश से छुड़ाया था, कि उसने कैसे अपने चिन्ह मिस्र में और अपने चमत्कार सोन के मैदान में किए थे। उसने तो मिस्रियों की नदियों को लहू बना डाला और वे अपनी नदियों का जल पी न सके। उसने उनके बीच में डांस भेजे जिन्होंने उन्हें काट खाया और मेंढक की भी भेजे जिन्होंने उनका बिगाड़ किया। उसने उनकी भूमि की उपज को कीड़ों को और उनकी खेती बाड़ी टिड्डियों को खिला दी थी। उसने उनकी दाखलताओं को ओलों से और उनके गुल्लर के पेड़ों को बड़े बड़े पत्थर बस बरसा कर नष्ट किया। उसने उनके पशुओं को ओले से और उनके ढोरों को बिजलियों से मिटा दिया। उसने उनके ऊपर अपना प्रचंड क्रोध और रोष भड़काया और उन्हें संकट में डाला और दुहाई दुखाई दुखदाई दूतों का दल भेजा। उसने अपने क्रोध का मार्ग खोला और उनके प्राणों को मृत्यु से न बचाया, परंतु उनको मरी के वश में कर दिया। उसने मिस्र के सब पहलौठों को मारा जो हाम के डेरों में पौरुष के पहले फल थे, परंतु अपनी प्रजा को भेड़ बकरियों के समान प्रस्थान कराया और जंगल में उनकी अगुवाई पशु के झुंड की सी की। तब हे तब वे सबके चलाने से बक के चले और उनको कुछ भय न हुआ, परंतु उनके शूद्र शत्रु समुद्र में डूब गए।
उसने उनको अपने पवित्र देश की सीमा तक इसी पहाड़ी देश में पहुंचाया जो उसने अपने दाहिने हाथ से प्राप्त किया था। उसने उनके सामने से अन्य जातियों को भगा दिया और उनकी भूमि को डोरी से माप माप कर बांट दिया और इज़राइल के गोत्रों को उनके डेरों में बसाया। तो ये जो वचन परमेश्वर का है, हम देख रहे हैं चालीस से लेके आगे अठहत्तर में पचपन तक। तो इसमें देखिए क्या हो रहा है। जब परमेश्वर अपने काम तो कर रहे हैं, बड़े बड़े सामर्थ्य के काम इज़राइल के लोगों को दिखाएँगे, दिखाते हैं, फिर भी क्या होता था, लोग अविश्वास के कारण अपने मन में परमेश्वर के ही सारे कामों को भूल जाते थे। हम भी कई बार ऐसे करते हैं, हम जब परिस्थिति खराब होती है या फिर हमारे सामने कोई लालच या पाप आता है, तब हम क्या करते हैं, परमेश्वर ने किए हुए इतने बड़े बड़े उपकारों को भूल जाते हैं, क्षण भर में भूल जाते, सारी चीज़ों को भूलकर परमेश्वर के खिलाफ में हम चले जाते, बगावत करने लगते। पाप करना मतलब बगावत करना, दुनिया में जाना मतलब बगावत करना, परमेश्वर के खिलाफ में जाना। लिखा है कि उसने उनको छुड़ाया था, फिर भी क्या हो रहा है, स्मरण नहीं किया। न तो उनका भुजबल स्मरण किया, न वह दिन जब उसने उनको द्रोही के वश से छुड़ाया था। देखिए, ये कई बार हमारे अंदर ये बहुत ही एक स्वार्थीपन या फिर देखने जाए तो मूर्खता बोल सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर ने इतने बड़े बड़े काम किए हैं तो हम कोई मूर्खी होगा जो उसको याद ना कर पाए, बराबर? क्योंकि हम याद नहीं करेंगे तो हमारा विश्वास कैसे बढ़ेगा? तो देखिए, अविश्वास सबको आता है, प्रॉब्लम सबको आती है, अविश्वास पहले आता है, हम सब जानते हैं। मगर हम अविश्वास आने के बाद भी कई लोग इतने निराशा में चले जाते, इतने प्रभु को, जैसे कई लोगों को फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो जाता है तो प्रभु से निराश हो जाता है, फिर प्रभु की कोई भी अच्छी बातों को याद नहीं करेंगे जो उनको विश्वास में लाना चाहेंगे। लोग प्रभु के लोगों से तसल्ली भी लेना नहीं चाहेंगे। ऐसे करते करते प्रभु के सारे उपकारों को भूल जाकर उनके मुंह से ज़्यादा कच कच निकलती है, या फिर बोलने जाए तो क्या बोलते हैं उसको, कुड़कुड़ाहट होने लगती है। लोगों के मुंह से सुसमा प्रभु के सुसमाचार की बातों को ध्यान देना है, प्रभु मुझे इतना मेरे लिए बड़ा काम किया, प्रभु ने मेरे लिए अपना जान दिया, उसको भूलकर अपनी जान के फिक्र में दुनिया की बातों को पर चिंता करते हुए अपने आप को नुकसान करते रहते हैं। बार बार उस बातों के अंदर क्यों जा रहे हैं? क्योंकि ये सारी बातों में ध्यान नहीं है। कली जो पुराने ज़माने के जो इज़राइल के लोग थे वो क्यों पीछे हट गए, उनका कारण यही था, याद नहीं किया। यहाँ पर लिखने वाला यही समझा रहा है, ये गीत को रचने वाला यही कह रहा है कि भाई वो लोग याद नहीं किया।
इसके लिए उनको प्रॉब्लम हो गया, इसीलिए वो लोग क्या हो गया कि वो लोग पीछे हटने लगे थे। हालाँकि यहाँ पर उस सारे प्रभु के बड़े कामों का वर्णन यहाँ पर किया गया है, कैसे मिस्र देश में से प्रभु उनको बाहर निकाल लाए। वहाँ पर ये भी चीज़ लिखा है इकतालीस में, वे बार बार परमेश्वर की परीक्षा करते थे, जैसे अभी कुड़कुड़ाहट की बात हमने किया, और इज़राइल के पवित्र को खेदित करते थे। क्या खेदित करना क्या था? उनके बड़े कामों को याद नहीं करते हुए अभी जो परिस्थिति है उसके ऊपर कुड़कुड़ाहट करना, उससे और अविश्वास आता था और करते रहे, ऐसा लिखा है, करते थे। क्यों बार बार करते थे? क्यों? क्योंकि बार बार उस परिस्थितियों में जाकर डर जाते थे और पीछे हट जाते। जैसे कि एक बार वो लोग कनान देश में देखने गए तो बड़े बड़े राक्षस लोग हैं, तो डर के मारे आ गए। बारह लोग में से दो ही लोग सिर्फ अच्छा बोल पाए, जोशुआ और कालेब, बाकी दस के दस कुड़कुड़ाने लगे। इसलिए प्रभु ने चालीस साल लगा दिए उनको वहाँ जाने के लिए। फिर भी लिखा है, फिर भी उसने, उन्होंने न, क्या किया, परमेश्वर ने मिस्र में से उनको निकाला भी और कनान में बसाया भी। कनान में बसाने के बारे में आगे यहाँ पर लिखेंगे, लिखा हुआ है, बराबर। आपका पचास बावन से आगे आप देखोगे तो वहाँ पर डोरी माप माप कर उनको निकाला और वहाँ की जातियों को निकाल कर इनको वहाँ भर्ती किया, उनको यहाँ रहने के लिए प्रभु ने स्थान दिया। ठीक है, तो ये जो प्रभु के उपकारों को याद करने का मन हमें बनाना है पहले से, ये हमारा मन नहीं रहेगा तो हम बार बार क्या करते रहेंगे, इनके जैसे परमेश्वर की परीक्षा करते रहे। प्रभु मुझे देख नहीं रहे, प्रभु मुझे ध्यान नहीं दे रहे, प्रभु मुझे प्यार नहीं कर रहे। लोगों के सामने अच्छी अच्छी बातें करेंगे, अपने मन में तो यही उनका चलते रहेगा। तो ये बहुत बहुत ख़राब हमारा मनोभावना है या एटीट्यूड है, वो एक घमंडी एटीट्यूड है, उसको हमें दूर करना चाहिए। कैसे दूर कर सकते हैं? प्रभु के बड़े कामों की स्तुति आराधना करके, उसकी प्रशंसा करके, जहाँ पर ये जैसे गाना रचाने वाला कर रहा है, ठीक है, उसको भी तो अविश्वास आता होगा, मगर वो लोग स्थिर कैसे रह पा रहे हैं? क्योंकि वो हमेशा परमेश्वर की स्तुति आराधना करते रहते हैं, उनके बड़े बड़े कामों को याद करते रहते हैं। ठीक है, यहाँ पर लिखा है कैसे उसने मिस्र में से उनको निकाला, कैसे बड़े बड़े चमत्कार किए। दस चमत्कार में से कोई कोई से यहाँ पर वर्णन किया है, ठीक है, कि जैसे उनको कैसे ओले बरसाए, टिड्डियाँ भेजी, कैसे मक्खियाँ भेजी, मेंढक भेजे, नदियों को पानी लहू कर दिया। सारे चीज़ों को याद करना है। हम इन दिनों में यीशु मसीह ने क्या क्या हमारे लिए किया वो याद करना है, और पुराने ज़माने में क्या क्या परमेश्वर काम कर रहे थे वो याद कीजिए। जब अगर आपकी परिस्थिति खराब है, आगे भी परेशानी, पीछे भी परेशानी, तो लाल समुद्र को याद कीजिए। अगर आपका दोषी आपको और आपका शत्रु आपको दबा रहा है तो ये दसों दस चमत्कार को याद कीजिए, प्रभु उसको छोड़ेगा नहीं, ये प्रभु पलटा लेता है, बराबर। इसलिए हमें कभी भी डरना नहीं है, हमें बस प्रभु के बातों को, पुराने बातों को प्रशंसा याद करती रहने पड़ेगी।
ये भजन संहिता में कई जगह पर लिखा हुआ है, उसके उपकार उपकारों को मत भूल। भजन संहिता 103 में भी लिखा है। तो आइए हम सारी बातों को लेकर हम प्रार्थना करेंगे। हालेलुया। धन्यवाद पिताजी दिए हुए समय के लिए, और जो भी हम प्रेरितों के काम बीस देख पाए उसके अंदर जो पौलुस की यात्रा और उसके ऊपर से हमने जो सीखा, टीम वर्क को सीखा, प्रभु के साथ साथ चलने का मन को देखा, और आपके लिए सहन करने का, आपके लिए अपनी ज़िंदगी को आपके हिसाब से आपके तरीके में ढालने का पौलुस से हमने सीखा। और हमने परमेश्वर पिता इस वचनों से और भी आगे भजन संहिता पे भी देखा कि हम अपने आपके बड़े कामों को याद करना है, ना कि हमारी परिस्थितियों का हर बार रोते रहना, बोलते रहना। बस हमें आपके बड़े कामों को बार बार याद करना है तो हमारा विश्वास बढ़ते जाएगा, हम आगे बढ़ते जाएँगे। परमेश्वर पिता आपके हाथ में सारी बातों को सौंप देते हैं। अनुग्रह कीजिए, चलाइए सारी बातों को आपने स्वीकार किया है, हमें चला रहे हो, इसलिए हम धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांगते पिता, आमीन।